Hello and welcome to my channel CBSE simplified. मेरा नाम है Anupam Mishra. आज का जो टॉपिक है डिस्कशन का, आज का जो वीडियो है वो है कि how to form plural of a noun, यानी कि किसी सिंगुलर Noun को प्लूरल Noun में कैसे चेंज करते हैं, उनके उनके रूल्स क्या हैं। तो सिंगुलर Noun से प्लूरल Noun बनाने के जो रूल्स हैं उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे और साथ साथ जो एग्जाम्पल्स हैं वो एग्जाम्पल्स के बारे में भी हम बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने सहपाठियों के साथ। और साथ साथ अगर आपका कोई इस वीडियो के बारे में सजेशन है, कोई आपका फीडबैक है इस वीडियो के बारे में, तो मुझे उस वीडियो उसके बारे में ज़रूर मेरे साथ शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इंग्लिश पढ़ने वाले सभी बच्चों को कम से कम ये जो बेसिक चीज़ें हैं, बेसिक रूल्स हैं, उनके बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो कुछ रूल्स मैं यहाँ पर आपके लिए लेकर आया हूँ, जैसा स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, how to form plural of a noun, किसी Noun का, सिंगुलर Noun का प्लूरल कैसे बनाते हैं। There are various rules for forming plurals of a noun. बहुत सारे अलग अलग रूल्स हैं, लेकिन जो पाँच छः कॉमन रूल्स हैं उन्हीं रूल्स के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो पहला रूल देखिए, जनरल रूल यही है, हमें सिखाया जाता है शुरुआत की क्लासेस में कि किसी सिंगुलर Noun का प्लूरल Noun बनाने का सबसे जो जो बेसिक फंडामेंटल तरीका है कि सिंगुलर Noun में या तो एस लगाए हैं या फिर वो ई एस लगा के उसका प्लूरल बन जाता है। लेकिन इनमें भी जब हम किसी वर्ड में सिंगुलर Noun में एस लगाए हैं या ई एस लगाएँगे तो उसके पीछे उसके लिए भी कुछ फंडामेंटल रूल्स होते हैं जिनकी जान, जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो नॉर्मली जैसा कि मैंने बोला, किसी सिंगुलर Noun को अगर प्लूरल बनाना है आपको तो या तो उसमें एस लगाइए या फिर ई एस लगाइए। लेकिन इसके पीछे जो फंडामेंटल चीज़ है, जो जो बेसिक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, रूल क्या है पहले उसको हम समझ लेते हैं। तो plurals of nouns are generally form by adding S to the singular nouns, जैसे बॉय, बॉयज, गर्ल्स, गर्ल का girls, book become books, pen become pens and desk become desk. ये तो एक रूल हो गया। अब ये चीज़ हम कैसे डिसाइड करें, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि भाई किस Noun के एंड में एस लगेगा और किस Noun के एंड में ई एस लगेगा। तो जो दूसरा वाला रूल है कि किस Noun के एंड में ई एस लगाना है, उसका रूल हम पढ़ लेते हैं तो ये थोड़ा आसानी से समझ में आ जाएगा। देखिए होता क्या है, if a singular noun ends with S, double S, S H, C H या फिर एक्स, अगर कोई सिंगुलर Noun के लास्ट में सिंगल एस आता है, डबल एस आता है, एस एच आता है, सी एच आता है या फिर एक्स आता है, तो उनका प्लूरल बनाते समय हम उनमें ई एस ऐड कर देते हैं। बाकी जो नाउन्स हैं जिनमें ये वर्ड्स लास्ट में नहीं आते हैं, जैसे हमने ऊपर एग्जांपल में देखा B O Y, it ends with Y, गर्ल्स में एंड हो रहा है एल से, बुक में एंड हो रहा है के से, पेन में एंड हो रहा है एन से और डेस्क में एंड हो रहा है के से। तो हमने सिर्फ उनके आगे एस लगा दिया तो प्लूरल बन गया। लेकिन वो सिंगुलर Noun जो जिनके लास्ट में या तो सिंगल एस आता है, डबल एस आता है, एस एच आता है, सी एच आता है या फिर एक्स आता है, तो इनका प्लूरल बनाते समय हम उनको उनमें एस लगा, ना लगाकर ई एस लगाते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स हैं जैसे class, C L A double S, double S से एंड हो रहा है तो जब इसका हम प्लूरल बनाएँगे तो उसमें C L A double S E S, उसमें हम ई एस जोड़ देते हैं। सिमिलरली बॉक्स, एक्स से एंड हो रहा है बॉक्सेस, ई एस लगाएँगे। डिश, एस एच से एंड होता है तो डिशेस में ई एस लगाएँगे। वॉच, घड़ी, वॉचेस बना, जब हम प्लूरल बनाएँगे तो उसमें हम ई एस लगाएँगे। टैक्स, ये भी एक्स से एंड होता है तो टैक्सेस में ई एस लगाएँगे। ब्रश, ब्रशेस में ई एस लगाएँगे। ब्रांच, ब्रांचेस बनाएँगे तो ई एस लगा देंगे। और बस, बसेस। तो ये रूल का, ये इंपॉर्टेंट रूल बात रख, याद रखने वाली बात ये है कि छोटे बच्चे खास तौर पर इस बात पर ध्यान दें कि जिन सिंगुलर Noun के एंड में सिंगल एस आता है, डबल एस आता है, सी एच आता है, एस एच आता है या फिर एक्स आता है, उनका प्लूरल बनाते समय हम ई एस लगाते हैं। नेक्स्ट रूल की तरफ बढ़ते हैं। अगला रूल क्या है? Many nouns ending with O form plural by adding E S to that singular noun. बहुत से Noun जो एंड में, जो ओ से एंड होते हैं, कुछ Noun, सारे नहीं मैं बोल रहा हूँ कि सारे एंड, सारों में यही रूल एप्लीकेबल है। कुछ नाउन्स जिनके लास्ट में ओ आता है तो जिनका हम प्लूरल बनाते हैं तो ओ के आगे हम ई एस लगा देते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे mango, M A N G O, जब प्लूरल बनाएँगे तो M A N G O E S, क्योंकि वो एन से एंड हो रहा है। Similarly tomato becomes tomatoes, E S लगेगा। Potato becomes potatoes, E S लगेगा। कार्गो, कार्गोज, बफेलो, बफेलोज में ई एस लगेगा। हीरो में भी ई एस लगेगा क्योंकि ये ओ से एंड होते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि ये यही एक पर्टिकुलर रूल यही नहीं है कि जो Noun ओ से एंड हो सबके लास्ट में ई एस लगता है, ऐसा नहीं है। कुछ नाउन्स हैं, a few nouns that end with O take only S while making plurals. कुछ Noun वो ओ से एंड जरूर होते हैं, लेकिन जब हम उनका प्लूरल बनाते हैं तो हम उसमें ई एस ना लगाकर एस लगाते हैं। तो ये रूल भी ध्यान रखना पड़ेगा। ये जो वर्ड्स हैं आप इनको याद कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल है रेशियो, रेशियोज बनाएँगे तो ई एस नहीं लगाएँगे, केवल एस लगाएँगे। फोटो, फोटोज में ई एस नहीं लगता है। लोगो का प्लूरल बनाएँगे लोगोज, ई एस नहीं लगेगा। किलो, किलोज, ई एस नहीं लगेगा। कमांडो, कमांडोज, इसमें भी ई एस नहीं लगता है। पियानो, पियानोज में ई एस नहीं लगाया हमने। कैंटो, कैंटोज, सोलो, सोलोज, इन सभी वर्ड्स जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये सारे ओ से एंड होते हैं, लेकिन इसमें ई एस नहीं लगाते हैं। Now the next rule is when a noun ends with Y and is preceded by a, with a consonant, their plural is made by replacing Y with IES. कोई वर्ड, कोई Noun, सिंगुलर Noun के अगर लास्ट में Y आता है <clears throat> और उस Y से पहले कोई कॉन्सोनेंट आ रहा है <clears throat> तो इंग्लिश में जो 26 लेटर्स हैं उसमें A, E, I, O, U को छोड़कर बाकी सारे कॉन्सोनेंट हैं।
तो कोई Noun अगर वाई से एंड हो रहा है और उस वाई से पहले कोई कॉन्सोनेंट आ रहा है तो रूल ये है कि उसका जब हम प्लूरल बनाते हैं तो वाई हटाकर उसकी जगह आई ई एस लगा देते हैं। Example baby B A B Y Y से एंड हो रहा है, उससे पहले कॉन्सोनेंट बी आ रहा है तो जब बेबी का प्लूरल बनाएँगे तो उसमें वाई हटाकर आई ई एस लगा देते हैं। Similarly lady becomes ladies Y हटा के आई ई एस लगाइए। सिटी वाई हटा के I S cities story becomes stories Y हटा के I E S army armies Y हटा के आई एस इसमें भी लगाइए। और पोनी बिकम पोनीज इसमें भी वाई हटा के आई एस ऐड करना पड़ता है। नेक्स्ट जो रूल है when a noun ends with F या F E its plural is formed by replacing F और F E with V E S देखिए मतलब ये है कि कोई Noun के एंड में एफ़ आता है या एफ़ ई आता है सिंगुलर Noun की बात कर रहा हूँ मैं, और उसका जब अगर प्लूरल बनाना है तो रूल ये है कि उसमें एफ़ और एफ़ ई हटाकर जो भी लगा हुआ लास्ट में उसको हटाकर वी ई एस लगा देते हैं। जैसे एग्जाम्पल है thief T H I E F F से एंड हो रहा है तो जब इसका प्लूरल बनाएँगे तो एफ़ हटा दीजिए और उसकी जगह V E S wife becomes wives F E से एंड हो रहा है इसमें भी एफ़ ई को पूरा हटाकर वाई वी ई एस लगा देते हैं। Life becomes lives loaf become loaves self becomes selves F हटाकर V E S knife F E से एंड हो रहा है नाइफ्स बन जाता है। Half become halves calf become calves wolf wolves बन जाता है एफ़ से एंड हो रहा है। Scarf become scarves hoof become hooves and dwarf become dwarfs तो ये वो सारे एग्ज़ाम्पल हैं जो Noun सिंगुलर Noun एफ़ से या फिर ई एस से एंड होते हैं। जब इनका हम प्लूरल बनाते हैं तो लास्ट के एफ़ या ई एफ़ दोनों को हटाकर जो भी वहाँ लगा हुआ है, उसमें वी ई एस ऐड कर देते हैं। अगला जो रूल है, अब ये देखिए, ये यूनिवर्सल रूल नहीं है कि जो जिस भी सभी Noun जो जिसके लास्ट में एफ़ या एफ़ ई आता है, सभी को हटाकर उसमें हम वी ई एस लगाते थे, ऐसा नहीं है। कुछ Noun ऐसे हैं जो एफ़ या एफ़ ई से एंड ज़रूर होते हैं, लेकिन जब उनका हम प्लूरल बनाते हैं तो केवल एस लगा देते हैं। ये एक्सेप्शन है इस रूल का। कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे चीफ चीफ्स जब लिखेंगे तो वी ई एस नहीं लगाएँगे, केवल इसमें एस लगा देते हैं। Safe become safes proof become proofs gulf become gulfs cliff become cliffs and handkerchief become handkerchiefs ये सारे वो Noun हैं जो या तो एफ़ से या फिर एफ़ ई से एंड होते हैं और जब इनका हम प्लूरल बनाते हैं तो केवल एस लगा देते हैं। नेक्स्ट जो रूल है, बड़ा ही कॉमन सा रूल है, थोड़ा इंटरेस्टिंग भी है some nouns are there some nouns form the plural by changing the inside vowel of that singular noun कुछ Noun ऐसे हैं, जब इनका हम प्लूरल बनाते हैं तो जितने भी हमने पीछे रूल पढ़े, वो उन पर रूल एप्लीकेबल नहीं होते हैं, ना उसमें एस लगता है, ना ई एस लगता है, ना ना वी ई एस लगाते हैं, ना कुछ और उसमें ऐड करते हैं। हम क्या करते हैं कि उस Noun के अंदर जो वॉवेल आ रहे हैं, उन वॉवेल को हटाकर हम उसको वॉवेल को चेंज कर देते हैं।
जैसे फुट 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 का मतलब एक पैर सिंगुलर है, इसका प्लूरल बनाएँगे तो फीट हमने दोनों वॉवल को चेंज कर दिया। मैन एम ए एन हमने इनसाइड वॉवल ए को चेंज करके ई कर दिया मैन उसी तरह से वुमेन इसका प्लूरल बनता है विमेन वो लोग इसको वीमेन भी बोलते हैं, लेकिन वीमेन गलत प्रोनाउंसिएशन है, सही प्रोनाउंसिएशन इसका वीमेन है वीमेन तो इसमें हमने इसको वॉवल एक हटा के ए हटा के ई लगा दिया। माउस बिकम्स माइस लाउस जू को बोलते हैं, सरों में जो जुएँ होती हैं इट बिकम्स लाइस टूथ का मतलब एक दांत प्लूरल बनाएँगे तो टीथ हो जाएगा। गूस का मतलब हंस, एक हंस, और जब प्लूरल बनाएँगे तो गीज हो जाता है। कुछ एक्सेप्शन है, कुछ कुछ रूल है जो कि थोड़ा सा लीक से हटकर है। ये याद रखने वाली बात है, इनको आप याद रखिए कि कुछ Noun ऐसे होते हैं जिनका हम प्लूरल बनाते हैं तो उसमें हम एंड में ई एन लगा देते हैं। जैसे एग्जांपल है ऑक्स, बैल, प्लूरल बनाएँगे तो ऑक्सन हो जाता है। चाइल्ड मतलब एक बच्चा, प्लूरल बनाएँगे तो वो चिल्ड्रन हो जाता है। और जो लास्ट है इस, इसका रूल, कुछ Nouns ऐसे हैं जिनका सिंगुलर और प्लूरल हमेशा एक जैसा रहता है। वो सिंगुलर में भी उसी फॉर्म में यूज होते हैं, प्लूरल में भी उसी फॉर्म में यूज होते हैं, चेंज नहीं होता है। एग्जाम्पल शीप, सिंगुलर भी शीप है, प्लूरल भी शीप ही है। फ़िश बिकम्स, फ़िश का प्लूरल फ़िश ही रहता है, लेकिन नॉर्मली आजकल मॉडर्न इंग्लिश में ये बात बच्चों को पता होनी चाहिए कि फ़िश का प्लूरल कभी कभी फिशेस ज़रूर हम कई बुक्स में दिया होता है। अगर आप रेन एंड मार्टिन की बुक पढ़े उसमें भी दिया है, ग्रामर की सभी अच्छी बुक्स में इसका एक्सप्लेनेशन दिया है कि फ़िश को हम फ़िश लिख सकते हैं, लेकिन उसका उसका कंडीशन ये है कि when we are referring to different kinds and different variety and different sizes of fish, then we can use fishes, उसमें हम फिशेस यूज कर सकते हैं। हेयर, बाल, प्लूरल और सिंगुलर एक ही है। इसमें भी एक कंडीशन ये है कि हेयर का भी हम प्लूरल कभी कभी बना सकते हैं सर्टेन केसेस में, और वो कंडीशन ये है कि हेयर से पहले अगर कोई नंबर दिया हो, जैसे वन टू थ्री फोर, तो आप हेयर का हेयर्स प्लूरल बना सकते हैं। ये बुक्स में दिया हुआ है। जैसे I found two hairs in my in my cup of tea, मेरे मुझे चाय के कप में दो बाल मिले, तो आप हेयर्स वहां कर सकते हो। डियर हिरन, डियर का प्लूरल डियर ही रहता है। स्वाइन, पेयर, कॉड एक फिश होती है एक तरह की, ट्राउट भी एक फिश है, सालमन एक फिश है, एयरक्राफ्ट पता ही, एयरक्राफ्ट कॉमन सी चीज है, spacecraft, dozen, score, gross, pair, ये जितने भी सारे वर्ड्स हैं इनमें दो एक्सेप्शन मैंने आपको बताया, एक फिश का प्लूरल सर्टेन केसेस में फिशेस बन सकता है, हेयर का प्लूरल भी सर्टेन केसेस में हेयर्स बन सकता है। तो ये जो वीडियो था, ये वीडियो कि सिंगुलर Noun से प्लूरल Noun कैसे बनाते हैं, ये वीडियो आपको कैसा लगा, इसके बारे में आपका कोई सुझाव, कोई कमेंट हो मुझे ज़रूर मेरे साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।